बाउजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेटकाइट पीपल्स वोईज और पहला आइकन दबाए बाउजन समाज की तरब से जो कार्यवाई की गई थी डिली के लुगाबाद में स्थित रविदास जी के मंदीर और अभिहारन के अंदर आपको बताएगा था उसके उपर कार्यवाई की गई और उसको आपको बतादे का तिकरण मन मानते वे सुप्रेम कोट के आदेश के बा अगस्त की रात पुलिश ने उस पर चापा यानि अपनी कब्जे में उस मंदीर को ले लिया था सुबह जब 10 अगस्त को बाउजन समाज के लोगों को पता चला तो बाउजन समाज की तरब से भी वारविक परमुक चंदर सेकर आजा सही तमाम लोग वहाँ पर मुझूद रहे लेकिन उसके बाउजूद भी सेकड़ों की संक्या में तादाद होने के बाउजूद भी परसासन ने जिस तरह के से सोकरेटी फोर्स वहाँ पर लगा कर जबरे तस्ती जैसे भी के दौरा उस मंदीर को उढ़ाने की प्रकिरिया की गई उसके बाद खुद चंदर सेकर आजाद भी भाव को पे नजरायत को बता है कि उसका वीडियो पे आप अमारे चैनल पर देख पाएंगे खुद चंदर सेकर के आखों से आसू निकलाये थी जब इस मंदीर को तोड़ा जा रहा था इसकल आपको बता दे कि इसके बाद भीमार्मी के प्रमुक चंदर सेकर आजाद ने 21 अगस्त को जंतर मंतर पर बड़ा प्रोटेक्ट करने का एलान किया है उन्होंने का है कि पूरे दीश के बहुजन समाज के वो लोग जो की घर में बेटकर गुलामी महसूस कर रहे हैं उनको 21 अगस्त को अपने खर्चे पर अपने जेब से फैसा लगा कर किसी गुटते नज़र आते हैं आपको बतायागी जिए खिलाब प्रोटेस्ट करेंगे इसलिएकि बड़ी खबर आपको ये बता देते हैं कि इसी मामले के अंदर पंजाब के अंदर सब से जादाद पी गभनादे जैसे ही कल 10 अगस्त को ये जबर दस्त प्रोटेस्ट हुआ उ कर अंदोलन रत रहे आपको बता दे कि एक बार तो परसासन पंजाब की पुलिस भी सक्टे में आ गई क्योंकि उन्हें भी समझ में नहीं आया कि आखिर कुंसा मामला है जिसके वज़े से प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि यह मामला धिल्ली का था और पंजाब की पुलिस को इसमें ध्यहन में नहीं आया के अचे हैं पंजाब की तरफ से आप गोङोंकि अन्न पंजाब की तरफ से अफ एलान किया गया है कि 13 तार नहीं पन्दण नहीं थे प्रोटे से बड़ी ख़बरें आपको बताते के आखिर के प्रब लोगों ने कई है यानि कुल मिलाकर बात करें तो 21 तारी को बड़ा प्रोटेस्ट होगा लेकिन 13 अगस्त को उससे पहले पंजाब बंद की गोश्णा की गई है यह अभी तक की हुई जो कारिय वाई है वह हम आपको बता रहे हैं कि अभी तक यह सब कुछ हो चुका है इस पूजा उस तरीके से नहीं होते हैं रविदास जी का मंदिर खुद रविदास जी पाकंड के किलाप लड़ा करते थे उनके एक याद इस्तली इसमारक उसे बोला जाता है इस तरीके से उनके याद में इसमारक जगह जगह पर बनाये गे हैं जिनको मंदीर की तोर पर सामले से जूड़ी हुई हर ख़बर तैके कात करते लेकर आते हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुर ना भूले और आपको कहते हैं कि हर वीडियो को ज्यादा से जादा संक्या में शेयर कीजिए ताकि बहुजन समाज के हर विक